तो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है मेरे भाई? तो उम्मीद करता हूँ सभी भाई ठीक होंगे। तो आज मेरे पास सैमसंग का एक मोबाइल आया हुआ है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ए टेन एस, ठीक है। आपका सैमसंग का कोई भी मोबाइल हो, कोई भी मोबाइल, आप उसकी एफ आर पी बड़ी आसानी से बाईपास कर सकते हैं अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देख लेते हैं तो। तो यहाँ पे इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ, सैमसंग के जितने मोबाइल आ रहे हैं, चाहे आपका कोई सा भी अपडेट हो, आप उसकी एफ आर पी बड़ी आसानी से बाईपास कर सकते हैं। तो टूल का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहला option Samsung M T K F R P Odin. तो इसे आप कैसे करेंगे? ये आप ओडियन मोड में, अगर आपके पास सैमसंग का मोबाइल आया हुआ है तो आपको उसे डाउनलोडिंग मोड में लेके जाना पड़ेगा। उसके बाद आपको इस पर क्लिक कर देना है, हंड्रेड वन परसेंट आपकी एफ आर पी निकल जाएगी। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आसानी से हो जाता है। ये तो एम टी के वाला है, तो कहने का मतलब एम टी के सी पी यू जिस मोबाइल में लगा तो वो तो आसानी से हो जाएगा, उसकी तो बात ही छोड़ दो। इसमें एम टी के सी पी यू अगर इस मेथड से इसको करूंगा हो जाएगा। उसके बाद दूसरे की बात करते हैं, Samsung M T P F R P जो है एम टी पी, तो ये कैसे वर्क करेगा? ये आपका Youtube वगैरह ओपन करते हैं उस टाइप उस टाइप से आपका ये वर्क करने वाला है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल कनेक्ट होना चाहिए। उसके बाद आपका जो है एम टी पी मोड में मोबाइल कनेक्ट होना चाहिए। कहने का मतलब अभी मोबाइल ऑन है तो ये इसका एम टी पी मोड है, इसको भी भूल जाओ, ठीक है। ये भी सभी वर्क नहीं, नहीं करेगा। तो यहाँ पे Samsung U S A F R P M T P, ये आपका लगभग सभी मोबाइल पे वर्क करेगा। जो यूएसए के मोबाइल आपके आ रहे हैं तो उस पे सभी पे वर्क करेगा, लेकिन ये भी सभी पे वर्क नहीं करता। कहने का मतलब कंप्लीट पे वर्क नहीं करता है। यूएसए वाले जितने आ रहे हैं उस पे वर्क करेगा, लेकिन हमारे जो और कंट्री के मोबाइल है या फिर हमारे पास जो मोबाइल है तो उस पे वर्क नहीं करेगा। अब ऑप्शन बचता है यहाँ पे F R P, Samsung F R P Q R code वाला। तो ये आपका कैसे वर्क करता है? कई भाई बोल रहे हैं कि मेरा ओपन नहीं हो रहा है, मेरा क्यूआर कोड ओपन नहीं हो रहा है। तो उस प्रॉब्लम का समाधान मैं आज की वीडियो में देने वाला हूं आपको। तो इसका इस्तेमाल करके हम देखने वाले, अभी आपको लाइव दिखाने वाला हूं। अब बात कर लेते हैं सैमसंग केजी की। केजी वाले जितने मोबाइल आ रहे हैं उसको भी आप इससे कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे 2023 वाले मोबाइल होने चाहिए, अपडेट 2023 का होना चाहिए। यहाँ पे एक ऑप्शन है Samsung F R P all model, ये पेड है, मैं नहीं बोलूंगा इसका इस्तेमाल करो, बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा इसका इस्तेमाल आप करो, ठीक है। हम यहाँ पे फ्री वाले काफी मेथड दिए उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं क्वालकम की। जैसा कि आपको पता है मोबाइल में आपके तीन सीपीयू आ रहे हैं। सबसे पहला आपका मीडिया टेक वाला आ रहा है, वो आसानी से आपका हो जाता है, बात खत्म। उसके बाद आता है आपका क्वालकम एक्सिनोस सीपीयू, ठीक है। क्वालकम वाले भी अपडेट आ गए, ये लीजिए क्वालकम एफआरपी रीसेट का अपडेट आ गया, ये काफी सारे मोबाइल में सपोर्ट करता है। एक्सिनोस सीपीयू वाले मोबाइल आ रहे हैं, वो आपको टेस्ट पॉइंट से करने पड़ते हैं, लेकिन टेस्ट पॉइंट उनका ब्लॉक चलता है क्योंकि लेटेस्ट सिक्योरिटी लेटेस्ट अपडेट आ जाता है। तो उसका मेथड। और यहाँ पे जो कहने का मतलब एम टी के क्वालकम कोई भी आपके मोबाइल में हो, क्यूआर कोड वाले पे क्लिक करो और उसके बाद यहाँ पे ये लीजिए आपका, यहाँ पे आप देख पा रहे हो मोबाइल यहाँ पे, ठीक है। तो इस पे हमें यहाँ पे तीन बार टाइप करना पड़ेगा।
ये लीजिए तीन बार टाइप कर दिया, खुल गया। अगर आपका तीन बार में वर्क नहीं करता तो यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है टाइप तीन बार से टेन बार, यानी कि तीन बार से दस बार आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं इसके ऊपर। अगर तीन बार में ओपन नहीं होता तो कम से कम आप क्लिक करी जाओ करी जाओ करी जाओ भाई, उसके बाद आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद स्कैन क्यू आर कोड, तो हम यहाँ पे स्कैन करते हैं। ये लीजिए मैंने स्कैन कर दिया। उसके बाद यहाँ पे कनेक्ट वाईफाई, ठीक है, और उसके बाद इनेबल ADB। तो सबसे पहले यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट करेंगे। ये लीजिए वाईफाई से मैंने अपने मोबाइल को कनेक्ट कर दिया। उसके बाद कुछ नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे सेटअप चलेगा, थोड़ा इंतजार कर लेते हैं एक बार। तो थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, यहाँ पे इसका सेटअप चला हुआ है। तो ये मेथड है भाई आपका क्यू आर कोड वाला। क्यू आर कोड वाला फिलहाल लगभग सभी मोबाइल पे आपका वर्क कर रहा है, ऐसी बात नहीं है वर्क नहीं कर रहा है। क्यू आर कोड वाला वर्क कर रहा है, स्टार है जीरो स्टार हैज वाला भी वर्क कर रहा है अभी तक, ठीक है। जैसे सिक्योरिटी आती रहती है, अपडेट नए नए आते रहते हैं, उसके बाद पुराने वाला आपका बंद हो जाता है तरीका। आप उससे पहले Youtube, गूगल वो ओपन करके करते थे, उसके बाद आपका जो है स्टार हैज वाला मेथड आया, उससे आप करते थे, और उसके बाद आपका जो है भाई आपको पता है क्यू आर कोड वाला मेथड आ गया। मैंने क्यू आर कोड वाला मेथड तभी आया था या नहीं आया था, शायद अपडेट ही था उस टाइम तक। ये परमिशन मांग लिया इसने, इस पे अलो पे क्लिक कर देते। तो मैंने आपको बताया था क्यू आर कोड वाला मेथड निकल के कैसे आया। जैसे आपके मोबाइल में कुछ कंपनियां हैं वो आपके मोबाइल को स्कैन कर लेती है। मान के चलिए, देखिए जो वीडियो कंप्लीट देखता है भाई उसके लिए मैं सिंपल सी अच्छी बात बताता हूँ। अभी मान के चलिए मेरे पास ये मोबाइल है, नया है, डिब्बा पैक है, मान के चलना है भाई, वैसे तो पुराना है, ठीक है। तो ये डिब्बा पैक नया मोबाइल, अभी कस्टमर मेरे पास आया, ये मोबाइल मैंने उसको देना है, वो कैश दे रहा है, मोबाइल लेके चला जाएगा, बात खत्म। लेकिन वो किस्तों में ले रहा है, तो मैं क्या करूंगा, इस मोबाइल को जो कंपनी हमें किस्त बना के दे रही है उसके कुछ क्यू आर कोड होते हैं, वो स्कैन करेंगे तो उन कंपनियों के अधीन चला जाता है ये मोबाइल, ठीक है। तो उसके बाद जो है ये किस्तों पे बन जाता है, मोबाइल वही है। तो वही सेम तरीका क्यू आर कोड वाला यहाँ पे वर्क करने वाला। तो अब इसमें यहाँ पे डाटा केबल लगा देते हैं एक बार, यहाँ पे एक्सेप्ट करते हैं जो भी टर्म एंड कंडीशन है इनकी। उसके बाद यहाँ पे ADB वाला ऑप्शन निकल के आएगा, थोड़ा सा इंतजार करते हैं एक बार। इसमें जो है सेटअप चला हुआ है, सेटअप डिवाइस ये खुद ही होएगा भाई, छेड़खानी करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। ये लीजिए, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अभी ADB ADB enable हो जाएगा। ये लीजिए खुद निकल के आया। उसके बाद अलो पे यहाँ पे टिक कर दिया। टिक करने के बाद हमें क्या करना है, तो इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, यहाँ पे जो इसकी इन्फॉर्मेशन आएगी वो मैं हाइड कर देता हूँ एक बार। उसके बाद इस पे ओके पे टिक कर देंगे। ये ऑटोमेटिक यहाँ पे इसने पोर्ट उठा लिया। यहाँ पे ये देखिए इसने सैमसंग वाला यहाँ पे पोर्ट उठा लिया और इसके अंदर जो बाइनरी वर्जन चला हुआ वो सब इसने यहाँ पे बता दिया। आप यहाँ पे देख पा रहे एफ आर पी यहाँ पे इसने दिखाया है, ये देखिए एफ आर पी इसमें लॉक है, ठीक है।
अनलॉक है, एफ आर पी शायद अनलॉक है या फिर अनलॉक कर दिया है इसने, वो यहाँ पे देखना पड़ेगा। उसके बाद ADB enable हो गया, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इसने लॉन्च कर दिया इसको, शायद रिबूट कर देगा मोबाइल को। ये सेटिंग में लेके गया मोबाइल को एक बार। उसके बाद waiting for device, okay, reset FRP data, यहाँ पे रीसेट हो रहा है भाई एफ आर पी डाटा, थोड़ा इंतजार करेंगे, ओके हो गया। ओके होने के बाद मोबाइल हमारा यहाँ पे रिबूट हो गया, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे रीस्टार्ट हमारा मोबाइल हो गया है। तो इस मेथड से आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल के FRP bypass कर सकते हैं। सिंपल सा मेथड है, क्यूआर कोड आपको स्कैन कर देना है सिंपल सा, और उसके बाद आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल के FRP bypass कर सकते हैं। सिंपल तरीका है, छोटी सी बात है, सिर्फ आपको थोड़ा सा समझना है। क्यूआर कोड आपका क्यों ओपन नहीं हो रहा है, क्यूआर कोड ओपन नहीं हो रहा है तो आपको सीपीयू देखना आपके मोबाइल में कौन सा एमटीके वाला है, तो बड़ी आसानी से होएगा, और क्वालकॉम एक्सिनोस है, थोड़ा टाइम लग सकता है। तो इस मेथड से आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं भाई। तो मैंने लाइव करके दिखा दिया, आप जितनी वीडियो आ रही है आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ, तो आपका भी हक बनता है वीडियो लाइक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो मेरे भाई जितना हो सकता है। इतनी मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं तो एक लाइक तो बनता है भाई, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो मेरे भाई जितना हो सकता है यार, रिक्वेस्ट आपसे। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।